दोस्तों, कल फ्राइडे 23 June को nifty Banknifty में आपको एक बड़ा गैप अप देखने को मिलेगा। इस गैप तो गैप अप के ये पांच रीज़न निकल के आ रहे हैं। यहाँ पर ये चार रीज़न आप देख सकते हैं। Sgx Nifty दोस्तों अभी यहाँ पर लाइव चल रहा है, हम देखेंगे इसे, और डीआई का एक बड़ा बाइंग का डेटा आया है, इसे भी वीडियो में डिटेल में देखेंगे। चार्ट से अप ट्रेंड बनता नजर आ रहा है और ऑप्शन चेन से हम देखेंगे आपको कितना बड़ा पॉइंट्स में गैप अप देखने को मिलेगा। और दोस्तों हम देखेंगे अगर आप सी का पोजीशन बनाकर बैठे तो आपको कहां पर अपना प्रॉफिट जो है बुक करना है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले यहां पर देखेंगे हमारा पर्सनल टेलीग्राम ग्रुप है, जहां पर डेली हम nifty Banknifty का पर्सनल ट्रेड शेयर करते हैं। आज एक्सपायरी का दिन था दोस्तों, यहाँ पर जीरो टू हीरो कॉल हमने शेयर किया जो कि हमारे यूजर्स को काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिला। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे मंथली 29 June की एक्सपायरी का ये कॉल था, nifty 50 का 19,000 का पी का कॉल दिया गया, 1,24,000 का प्रॉफिट। डिफरेंट यूजर्स के डिफरेंट स्क्रीनशॉट इसी कॉल के देख सकते हैं। 99,000 का प्रॉफिट, 74,000 का प्रॉफिट, 26,000 का प्रॉफिट। और जो कॉल दिया गया था दोस्तों वो भी आप यहाँ पर लाइव प्रूफ देखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं जून 22 दोस्तों nifty 50 19,000 का पी का ये कॉल प्रोवाइड किया गया था। आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं मंथली एक्सपायरी। दोस्तों काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता है, काफ़ी अच्छा लॉस रिकवर होता है। आप भी यहाँ पर जुड़ सकते हैं, बिल्कुल लो बजट के साथ ट्रेड कर सकते हैं। अभी यहाँ पर स्पेशल डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, सिर्फ 599 में लाइफ टाइम के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऐसा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स मिल जाएगा, आप इस लिंक पे क्लिक करना, फिर ये 599 लाइफ टाइम प्लान शो होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, आगे मेक पेमेंट के, के ऑप्शन पे क्लिक करके ईमेल नंबर डालना, उसके बाद पेमेंट करना। पेमेंट के बाद वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ऑटोमेटिकली आप पर्सनल टेलीग्राम ग्रुप में हमारे साथ लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन हो जाएंगे। दोस्तों कल 23 June को एक बड़ा गैप अप होने का सबसे पहला रीज़न Sgx Nifty अभी रात के 10 बजने वाले हैं, यहाँ पर लाइव चल रहा है। आप देखेंगे दोस्तों मार्केट में एक कंसोलिडेशन फेज था डाउन साइड में, इसका ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद एक स्ट्रांग अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ से हमें यह पता चल रहा है कि मार्केट स्ट्रांग पॉजिटिव क्लोजिंग देने वाला है Sgx Nifty, और इसका स्ट्रांग पॉजिटिव क्लोजिंग काफ़ी बढ़िया इंपैक्ट रखता है nifty Banknifty पे। तो उसमें भी हमें एक गैप अप दोस्तों देखने को मिलेगा। nifty Banknifty कल पॉजिटिव में हो सकता है। यहाँ पर वो गैप अप कितने पॉइंट का होगा आगे ऑप्शन चेन से दोस्तों हमें अच्छे से पता चल पाएगा। उसके साथ साथ नस्दक का इंडेक्स जो कि as a global basis impact कर सकता है nifty Banknifty पे, इसमें दोस्तों मार्केट ओपन होते ही एक स्ट्रांग अप ट्रेंड में मूव हो चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ उनतीस पॉइंट यानी कि 0.87% की काफ़ी स्ट्रांग अप ट्रेंड मूव चल रहा है। ये मूव हमें ये दिखा रहा है दोस्तों एज ए ग्लोबल बेसिस भी पॉजिटिव इंपैक्ट रहने वाला है nifty भी nifty और Banknifty में कल 23 June फ्राइडे के दिन। तो यहाँ से भी हमें nifty Banknifty में गैप अप के चांसेस नज़र आ रहे हैं दोस्तों, पॉजिटिव इंपैक्ट होने वाला है।
दोस्तों nifty 50 bank nifty के लिए जहां पर जो एक बड़ी चीज़ है वो है डीआई का डेटा आज का 22 June का आ चुका है हमारे पास। हम देखेंगे यहां पर लगातार तीन दिन से बढ़िया बाइंग देखने को मिली है। आज भी 219 करोड़ का नेट में डीआई ने क्या किया है, बाइंग किया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर 7000 के आसपास करोड़ में यहाँ पर बाइंग हो चुका है। काफ़ी बढ़िया बाइंग है इस मंथ का। ये हमें दिखा रहा है मार्केट में स्ट्रांग अप ट्रेंड है। हर डाउन मूव दोस्तों एक डिप है मार्केट के लिए, जहां पर ये म्यूचुअल फंड का स्ट्रांग बाइंग होता है। हम इसे चार्ट में डिटेल में समझेंगे ये लगातार बाइंग क्यों हो रहा है। ये एक चार्ट में अप ट्रेंड डिप बन रहे हैं उनमें, जैसा कि आज भी 219 करोड़ का बाइंग हुआ है दोस्तों। तो ये पॉजिटिव डेटा कल के दिन दोस्तों डीआई का इम्पैक्ट कर सकता है, एज ए पॉजिटिव मोमेंटम दे सकता है, गैप अप के रूप में nifty bank nifty को ओपन कर सकता है। दोस्तों यहाँ पर nifty 50 का चार्ट आप देख सकते हैं। ये एक ट्रेंड लाइन है जहाँ से मार्केट काफ़ी बढ़िया बाउंस बैक दिखाता है, आप इससे पहले देख सकते हैं। और आज के दिन मार्केट बिल्कुल इसी पॉइंट पे क्लोज हुआ है और यहाँ पर ही जो है डीआई ने 219 करोड़ का बाइंग किया है, जहां से हमें ये पता चल रहा है फिर से मार्केट, जहां से मार्केट एक अच्छा बाउंस बैक कर रहा है उसी पॉइंट से अब फिर से बाउंस बैक लेने वाला है, जो कि कल 23 June फ्राइडे को गैप अप के रूप में ओपन होने वाला है। तो nifty 50 का चार्ट भी हमें एक पॉजिटिव संकेत कल के लिए दे रहा है दोस्तों। हमें गैप अप के चांसेस यहाँ से भी नज़र आ रहे हैं कल यहाँ पर 23 June फ्राइडे के लिए। दोस्तों बाकी यहाँ ऑप्शन चेन है हमारे पास, जहाँ से देखेंगे कितने पॉइंट का गैप अप देखने को मिल सकता है। तरतालीस हज़ार सात सौ बीस के आसपास है यहाँ पर bank nifty. तो bank nifty में दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें, ये हमारे पास 29 June की एक्सपायरी का चार्ट आ चुका है दोस्तों ऑप्शन चेन का। तो यहाँ पर देखें एक लाख बीस हज़ार का जो ऑलरेडी का चेंज है बढ़िया यहाँ पर, और यहाँ पर ही इंट्राडे का भी बासठ हज़ार का चेंज स्ट्रांग देखने को मिल रहा है। तो मार्केट यानी कि इस चौतालीस हज़ार का जो पॉइंट है यहाँ तक गैप अप कर सकता है। इसमें जो पॉइंट्स की रेंज आ रही है दोस्तों 110 से 130 के बीच में ही यह गैप अप होने वाला है bank nifty का। तो ऐसे गैप अप में दोस्तों क्या करेंगे, जिनके पास ज़्यादा क्वांटिटी है वो अपना हाफ क्वांटिटी बुक कर लेंगे और हाफ को ट्रेलिंग ट्रिक जो हम बताते आए हैं उस पर लगा देंगे, ताकि ये बचा हुआ क्वांटिटी आपको और भी अच्छा प्रॉफिट देकर जा सके। अगर मार्केट आपकी डायरेक्शनल फेवर करता है, यानी कि फेवर करता है, आपकी मूव डायरेक्शनल में जाती है, सी की ओर अपसाइड मूव करता है, तो इसलिए दोस्तों जिनके पास कम क्वांटिटी है वो अपना क्वांटिटी एकदम से इस गैप अप में पूरा बुक कर लेंगे। और बाकी दोस्तों यहाँ पर nifty 50 का भी ऑप्शन चेन है, इसमें देखेंगे कितने पॉइंट का गैप अप देखने को मिल सकता है। अठारह हज़ार सात सौ सत्तर के आसपास है nifty 50। तो यहाँ हर 100 पॉइंट पे काफ़ी बढ़िया राइटिंग इंट्राडे का भी और ऑलरेडी का भी देखने को मिला है। तो एक एवरेज इस जोन में गैप अप हो सकता है। तो ये गैप अप दोस्तों 60 से लेके 70 पॉइंट के बीच में हमें देखने को मिलेगा nifty 50 का। सेम इस गैप अप में भी दोस्तों आप हाफ बुक और हाफ ट्रेल कर सकते हैं। कम क्वांटिटी वाले एकदम से अपना क्वांटिटी बुक कर सकते हैं nifty 50 और bank nifty दोनों के गैप अप में।
बाकी दोस्तों यहाँ पे कुछ ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग साथ में ऑप्शन चेन चार्ट को मिला के काफ़ी बढ़िया लेवल हमने फाइंड किए हैं। अगर दोस्तों कभी भी मार्केट 18,720 को ऐसे नीचे ब्रेक करता है, पाँच मिनट का स्ट्रांग कैंडल या डाउन साइड से आके ऐसा रिजेक्शन लेता है, आप इसके टॉप को एसएल रखेंगे 18,900 का, यहाँ पर आप पी बाय करेंगे। 29 June की जो एक्सपायरी स्टार्ट हुई है उसका ये प्रीमियम बाय करेंगे। और अगर कभी भी मार्केट अपसाइड जाके 18,890 को अपसाइड ऐसा कैंडल ब्रेक करता है पाँच मिनट का ग्रीन कैंडल, आप इसके टॉप लो को एसएल रखेंगे 18,700 का अपसाइड आप सी बाय करेंगे। 29 June की एक्सपायरी जो शुरू हुई है उसका ये वाला प्रीमियम यहाँ पर बाय कर लेंगे। यानी कि दो काल बन रहे हैं, एक ऐसा और एक अपसाइड ऐसा सी का, और यहाँ पर ये पी का काल, ऐसे हमारे पास दो काल निकल के आ रहे हैं nifty 50 के। ऐसे ही bank nifty में भी काफ़ी बढ़िया लेवल फाइंड की है। अगर कभी भी मार्केट दोस्तों 43,580 के नीचे ऐसे निकलता है, पाँच मिनट का स्ट्रांग रेड कैंडल या डाउन साइड से जाके ऐसा कैंडल बनाता है, आप यहाँ पर 43,700 का पी बाय करेंगे। 29 June की एक्सपायरी जो अब शुरू हुई है उसका ये प्रीमियम ऐसा बाय कर लेंगे यहाँ पर। और अगर अपसाइड मार्केट स्टार्ट होता जाना है तो 44,050 के ऊपर अगर निकलता है, पाँच मिनट का स्ट्रांग कैंडल ग्रीन होना चाहिए, तो आप यहाँ पर इसके लो को एसएल रखे 43,900 का दोस्तों सी बाय करेंगे। 29 June की जो एक्सपायरी शुरू हुई है उसका ये प्रीमियम बाय कर लेंगे। तो निफ्टी बैंक में भी एक ऐसा सी का कॉल और यहाँ से पी का कॉल, हमारे पास दो कॉल निकल के आ रहे हैं। बाकी दोस्तों लाइव प्राइस एक्शन बनने पे हम पर्सनल टेलीग्राम ग्रुप में पर्सनल ट्रेड शेयर करते हैं। जैसे कि आज एक्सपायरी पे जीरो टू हीरो कॉल था nifty 50 का, 29 June की एक्सपायरी का ये कॉल दिया गया था। मंथली एक्सपायरी आप देख सकते हैं नाइनटीन हज़ार का पी, उन्नीस हज़ार का पी, एक लाख चौबीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ। डिफरेंट यूजर्स के डिफरेंट स्क्रीनशॉट इसी कॉल के देख सकते हैं। नाइन्टी नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट, सेवेंटी फोर थाउजेंड का प्रॉफिट, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट। और जो कॉल दिया गया था वो भी आप लाइव प्रूफ यहाँ पर देख सकते हैं। जून बाईस था आज, nifty 50 उन्नीस हज़ार का पी का कॉल था, आप देख सकते हैं मंथली 29 June की एक्सपायरी का ये कॉल था। दोस्तों काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ, काफ़ी अच्छा लास्ट रिकवर हुआ, डेली काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता है। आप भी यहाँ पर जुड़ सकते हैं, बिल्कुल लो बजट के साथ ट्रेड कर सकते हैं। अभी यहाँ पर स्पेशल डिस्काउंट ऑफर चल रहा है, सिर्फ 599 में लाइफ टाइम के लिए आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। ऐसा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स मिल जाएगा, आप इस लिंक पे क्लिक करना, फिर ये 599 लाइफ टाइम प्लान आपके पास शो होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। आगे मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करके ईमेल नंबर डालना, उसके बाद पेमेंट करना, पेमेंट के बाद वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ऑटोमेटिकली हमारे पर्सनल टेलीग्राम ग्रुप में लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन हो जाएंगे। बाकी दोस्तों वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक कर लें। मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Good bye.